Hello everyone, welcome to Beginners Bank. तो आज हम अपनी current affairs की Class -2 आप सबके लिए लेकर के आ गए हैं और हमने current affairs में क्लास 1 में आपको बताया था कि हम current affairs को एक सिस्टमेटिक तरीके से तैयार करेंगे। तो हमने किया क्या है, सबसे पहले हम करंट में जितनी भी 1 ईयर की गवर्नमेंट स्कीम है, यानी जितनी भी एक साल की गवर्नमेंट स्कीम है जो कि एग्जाम में पूछी ही जाती हैं, हमने पहले उनको कवर करना है। तो क्लास 1 एंड 2 में हमने ये टारगेट रखा था कि हम सबसे पहले स्कीम को कवर करेंगे। तो क्लास 1 में हमने 20 स्कीम्स को कवर किया था और आज की है Class -2 जिसमें हम दोबारा 20 स्कीम्स को कवर करेंगे, यानी टोटल आपकी 40 स्कीम current affairs की कवर हो जाएंगी आज की क्लास में। और क्लास 3 से हम जो मंथ वाइज current affairs होता है, यानी एक क्लास में हम जनवरी फरवरी लेंगे, फिर दूसरी क्लास में हम मार्च अप्रैल लेंगे, इस तरह हम इसको करते जाएंगे। तो दो क्लासेस में मैंने सारी की सारी 1 ईयर की current affairs से रिलेटेड गवर्नमेंट स्कीम को कवर कर दिया है। इसके अलावा 5 क्लासेस मैंने सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के लिए थी, जो कि आपकी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की इंपॉर्टेंट है, वो मैंने सारी की सारी कवर कराई हैं। तो अगर वो 5 क्लास आपने सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की और ये 2 आपने current affairs की क्लासेस देख ली हैं जिसमें लेटेस्ट गवर्नमेंट स्कीम्स है current affairs की 1 ईयर की, तो इसके आगे आपको कोई भी स्कीम्स कहीं से भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, 100% आपकी स्कीम इन्हीं में से आ जाएगी। तो ये मेरा एक तरीका है current affairs को कवर करने का। तो हमने क्लास 1 2 में 1 ईयर की गवर्नमेंट स्कीम को अब कवर कर लिया है और इसकी जो pdf है वो भी आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन को एक बार आप ज़रूर चेक कर लें ताकि ये 40 के 40 जो स्कीम्स हम current affairs की 1 ईयर की करा रहे हैं इसकी आपको पूरी की पूरी pdf मिल जाए। और हाँ, चूंकि हमारे पास समय कम है और हमें काम ज़्यादा करना है, तो मैंने क्लास 1 में ही आपको कहा था कि हम इसको mcq फॉर्मेट में कवर करेंगे और आप सबने उसको बहुत पसंद किया क्लास 1 को, इसके लिए मैं आपका थैंक यू करती हूँ। तो चलिए अब लेट नहीं करते हैं, फटाफट से इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो सबसे पहले आपको वीडियो को एक लाइक करना है और अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर करना है। तो बस आप इतना कर लीजिए और उसके बाद चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये है 21 क्वेश्चन, क्योंकि 20 क्वेश्चन हमने क्लास 1 में कवर कर लिए थे, तो यहाँ से अब 21 स्टार्ट होगा हमारा क्लास 2 में। आई होप कि आप नंबर से परेशान नहीं होंगे। तो चलिए पहली स्कीम हम देखते हैं, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना is recently in news 2022 why. तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना भी 2022 में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही, क्यों रही ये पूछा गया है। 3 lakh women were trained by this scheme. It's a flagship programme under ministry of skill development and entrepreneurship. Training and assessment fees paid by government, all of the above. तो देखिए मैंने ऑप्शन 1 में आपको बताया कि न्यूज़ में क्यों रही, तो ये जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है, यानी लोगों को कौशल प्रोवाइड कराना ताकि वो स्किलफुल बन जाए, तो अभी उन्होंने 3 लाख वुमेन को ट्रेंड किया है इस स्कीम के द्वारा, इस वजह से ये स्कीम न्यूज़ में रही। अब ये स्कीम क्या है हम इसको भी कवर करेंगे। ये एक फ्लैगशिप स्कीम है जो कि आता है ministry of skill development and entrepreneurship के अंतर्गत। और अब ये स्कीम करेगी क्या, ये स्कीम ट्रेनिंग प्रोवाइड कराएगी, असेसमेंट फीस देगी। जो भी व्यक्ति काम करना चाहता है, काम सीखना चाहता है, लेकिन वो ट्रेनिंग नहीं ले पाता क्योंकि उसके पास पैसों की कमी है, तो सरकार यानी कि गवर्नमेंट उसकी फ़ीस को पेड करेगी। तो इस एक क्वेश्चन से हमने पूरी स्कीम को भी समझ लिया और ये स्कीम न्यूज़ में क्यों रही हमने इसको भी समझ लिया। तो इसी तरीके से हम अपना पूरा का पूरा करंट को कवर करने वाले हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? All of the above. I hope कि आपको ये स्कीम और ये न्यूज़ में क्यों रही ये अच्छे से समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट में बढ़ते हैं 22 में। Question number 22, recently the Union Minister of Education and Skill Development presented certificates of NDMC workers for completing recognition of peer learning RPL program, recognition of certification program, both A and B and none of the above. तो आप अगर ध्यान दे पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे पूरी बात को स्पष्ट किया है। पहली बात क्या कि हाल ही में अभी जो यूनियन मिनिस्टर हैं एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट के, तो मैंने मिनिस्ट्री भी बता दी, एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री के यूनियन मिनिस्टर ने अभी सर्टिफिकेट प्रेजेंट किए हैं एनडीएमसी वर्कर्स को। क्या कंप्लीट करने पर? Recognition of peer learning programme RPL को कंप्लीट करने पर। बिल्कुल सही बात है, आरपीएल एक रिकॉग्नाइजेशन ऑफ पीरियर लर्निंग इसका फुल फॉर्म है, शॉर्ट में आरपीएल बोलते हैं। इस प्रोग्राम को कंप्लीट करने पर सर्टिफिकेट मिलता है वर्कर्स को और ये एक प्रकार का सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है जिसे अभी हाल ही में यूनियन मिनिस्टर ने सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाया है वर्कर्स को। तो हमारा ऑप्शन क्या बन जाएगा? बोथ ए एंड बी, दोनों बातें यहाँ पर सही है। तो ये आरपीएल प्रोग्राम आपको ध्यान रखना है कि ये एक पीरियर लर्निंग प्रोग्राम है जो कि सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराता है और किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? Ministry of education and skill development. Twenty third, what is the full form of MSME? देखिए एमएसएमई से रिलेटेड आगे स्कीम आने वाली है, तो सबसे पहले एमएसएमई का फुल फॉर्म जान लेते हैं क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और थोड़ा सा ध्यान नहीं देने पर ये जो क्वेश्चन है जो कि बहुत ही ईजी है गलत हो जाता है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा? Micro small and medium establishment, micro small and medium enterprises, micro small and medium internship या नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो एमएसएमई का फुल फॉर्म है micro small and medium enterprises, option B is right. और अगर आप करंट को तैयार कर चुके हैं तो आप मेरे साथ साथ आंसर लगाइए और लास्ट में मुझे बताइएगा कि आपके कितने आंसर 20 में से ठीक हो रहे हैं, कमेंट में मुझे बताइएगा। तो इसे एक प्रकार से आपका टेस्ट भी हो जाएगा अगर आपने ऑलरेडी तैयार किया है, और नहीं किया है तो आप साथ के साथ तैयार करते चलिए। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, raising and accelerating MSME performance RAM programme is for. अब ये रैम प्रोग्राम क्या है ये यहाँ पर पूछा गया है, जो कि एमएसएमई के द्वारा लाया गया। एमएसएमई को मैंने बता दिया क्या होता है, to support the MSME by improving access to market and credit strengthening institution, access to finance, disbursement linked indicator provide all information about target achieve, all of the above. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, रैंप जो प्रोग्राम है ये सपोर्ट करता है एमएसएमई को कि वो मार्केट को एक्सेस, मार्केट के एक्सेस को इम्प्रूव करे एंड इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करने का काम करे, फाइनेंस प्रोवाइड कराए। और ये किया किसके साथ जाएगा, डिसबर्समेंट लिंक्ड इंडिकेटर के साथ मिलकर ये सारे के सारी जो, अ, चीज़ें हैं इसके टारगेट को अचीव करने का काम करेगा। और ये इंडिकेटर्स बताएगा, डिसबर्समेंट लिंक्ड इंडिकेटर्स, कि कितना टारगेट हमने अचीव अब तक कर लिया है, यानी मार्केट को कितना हमने इंप्रोवाइज कर दिया है और इंस्टीट्यूशन को कितना स्ट्रेंथन कर दिया है। तो ये रैम प्रोग्राम आई होप कि समझ गए होंगे आप। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, all of the above. What is Z scheme? Z scheme ये भी अभी हाल ही में Current Affairs में रही, 1 ईयर की Current Affairs में। तो जेड होता क्या है पहले तो ये जानना पड़ेगा। It is zero defect zero effect certification scheme. It can reduce wastage, sustainability, increase productivity, enhance consequences, save energy and expand their market. Both A and B या फिर ओनली ए। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले जेड का फुल फॉर्म क्या होता है, it's a zero defect zero effect certification scheme है। तो एक प्रकार का सर्टिफिकेशन है और ये सर्टिफिकेशन किस लिए प्रोवाइड कराएगा, ये प्रोवाइड कराएगा ताकि आप वेस्टेज सस्टेनेबिलिटी को रिड्यूस करें, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करें, कॉन्सिक्वेंसेस को इन्हेंस करें, एनर्जी को सेव करें और मार्केट में इसको एक्सपेंड करें, ओवरऑल इन्वायरमेंट को आप अच्छा बनाएँ अपने इन कामों के द्वारा। तो ये हो जाएगी हमारी Z scheme. Both A and B दोनों बातें सही हैं और हमारी पूरी स्कीम को यहाँ पर ये दोनों बातें कवर करती हैं। तो चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। India has reached a landmark figure of 100 unicorn startups with a valuation of more than 300 billion dollar through Prime Minister Employment Generation Program. तो अभी हाल ही में इंडिया में 100 यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स पूरे हुए हैं और जो यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स बनते हैं उनकी जो कंपनी की वैल्यूएशन होती है वो 300 बिलियन डॉलर होती है। तो अभी हाल ही में पीडब्ल्यू यानी फिजिक्स वाला का नाम आपने सुना होगा, उसी से रिलेट करके ये न्यूज़ है, तो आपको शायद ये न्यूज़ भी याद आ गई होगी इस नाम से कि फिजिक्स वाला ने भी हाल ही में यूनिकॉर्न कंपनी बने हैं। तो फिजिक्स वाला जो यूनिकॉर्न कंपनी बने हैं तो उसी दौरान 100 यूनिकॉर्न कंपनियां भारत में हो गई हैं। भारत इस लैंडमार्क तक पहुंच गया है और जो यूनिकॉर्न कंपनियां होती हैं वो 300 बिलियन डॉलर की कंपनी होती है। तो ये through prime minister employment generation के तहत हुआ। तो आपको बताना है क्या ये प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ये इंप्लीमेंट होती है by Khadi and village industry commission के द्वारा, ये प्रमोट करती है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। ये सारी की सारी बातें इसमें सही है, ऑल ऑफ द अबव। तो आपको ध्यान रखना है कि ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, बिल्कुल ठीक बात है। ये इंप्लीमेंट होती है by Khadi and village industry commission के द्वारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान आपको रखना है। और ये प्रमोट करती है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, यानी आप अपना स्टार्टअप कर रहे हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ही आप क्रिएट कर रहे हैं। तो सारी की सारी बातें इसमें ठीक हो जाएंगी और हमारा आंसर आ जाएगा ऑल ऑफ द अबव। और ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हाल के दिनों में बहुत ज़्यादा चर्चा में रही 100 यूनिकॉर्न स्टार्टअप, और मैंने पीडब्ल्यू का नाम भी इसीलिए लिया ताकि आपको ये न्यूज़ अच्छे से याद रहे। तो चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Which government launched the Donate a Pension scheme allowing any citizen to pay the premium amount on behalf of an unorganized worker? Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan scheme, the Union Labour and Employment Industry, both A and B and only B. तो आपको ध्यान क्या रखना है कि अभी गवर्नमेंट ने एक स्कीम जो लॉन्च की थी उसमें एक चीज़ डाली गई है कि डोनेट अ पेंशन, यानी कि देखिए जो पेंशन स्कीम होती है तो उसमें एक प्रीमियम डालना पड़ता है। आप जानते हैं, मैंने आपको सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स में कई पेंशन स्कीम्स पढ़ाई हुई है। तो जो प्रीमियम देना पड़ता है, ये प्रीमियम जो व्यक्ति योजना लेता है वो देता है, लेकिन ये एक गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है कि कोई दूसरा व्यक्ति भी उसके पेंशन की प्रीमियम को डोनेट कर सकता है। डोनेट अ पेंशन, कोई भी एनी सिटीजन इसको प्रीमियम को पे कर सकता है on the behalf of an unorganised worker के बिहाफ पे। तो ये किसके अंतर्गत आता है? क्या ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना स्कीम के अंतर्गत आता है, या फिर ये union labour and employment ministry के अंतर्गत आता है, या ये दोनों के अंतर्गत आता है, या केवल ए के अंतर्गत आता है? तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो डोनेट अ पेंशन स्कीम है on the behalf of unorganised worker, ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना स्कीम के अंतर्गत आता है और ये जो स्कीम है ये आती है under the union labour and employment ministry. तो ध्यान रखिएगा कि ये epfo के प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री की ये न्यूज़ है और ये श्रम योगी मानधन जो स्कीम है ये मैंने आपको सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स वाले हमारे लेक्चर में बहुत अच्छे से कवर कराई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी, दोनों की दोनों बातें यहाँ पर ठीक हैं। चलिए, PLI scheme for auto sector is for, तो सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा पीएलआई का फुल फॉर्म क्या होता है। पीएलआई का फुल फॉर्म होता है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। तो it a production linked incentive scheme, बिल्कुल सही बात है। Propose financial incentives to boost domestic manufacture of advance automotive technology product, ये भी बिल्कुल ठीक बात है कि ये जो स्कीम है पीएलआई स्कीम, ये प्रमोट करती है ऑटोमोबाइल सेक्टर को, यानी ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग भारत में ज़्यादा बढ़े, इसके लिए वो फाइनेंशियल इंसेंटिव जो है वो प्रदान करती है पीएलआई स्कीम। तो नाम फुल फॉर्म ध्यान रखना है और ये स्कीम करती क्या है ये ध्यान रखनी है। तो दोनों बातें यहाँ पर ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Both A and B is right. Which schemes completed seven year successfully, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, करंट के दिनों में ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही कि अभी हाल ही में कुछ ऐसी योजनाएँ रही जो जिन्होंने अपने सेवन ईयर्स कंप्लीट कर लिए, तो ऐसी योजनाएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसका नाम आपको ध्यान रखना है। क्या वो योजना प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, अटल पेंशन योजना है, या ऑल ऑफ द अबव सारी की सारी है? तो आपको ध्यान ये रखना है कि अभी हाल ही में सेवन ईयर सक्सेसफुली कंप्लीट किए हैं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना ने, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ने और अटल पेंशन योजना ने। यानी ये तीनों की तीनों स्कीम्स ने भी सेवन ईयर्स कंप्लीट किए हैं और ये तीनों की तीनों स्कीम हमने हमारे सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के क्लासेस में कवर किए हैं। सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के वन टू फाइव क्लासेस हमने लिए थे, उसमें हमने ये तीनों स्कीम्स को कवर कराया है। तो अगर आपने देख लिया है तो बहुत अच्छा है, नहीं देखा है तो आप चैनल में प्लेलिस्ट में जाकर एक बार जरूर चेक कर लें। प्रधानमंत्री जनधन योजना completed eight year successfully implementation. तो अभी जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है इसने आठ साल अपने कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये किसके लिए है? To ensure universal access to financial service, cover every household and every unbanked adult, free accidental insurance cover on RuPay card increased one lakh to two lakh, all of the above. तो देखिए ध्यान रखिएगा, ये योजना ऑलरेडी मैंने आपको सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स में कराई है, लेकिन चूंकि ये करंट में थी तो चलिए मैं एक बार इसको फिर से बता देते हैं कि प्रधानमंत्री जनधन योजना जो है इसने भी हाल ही में अपने आठ साल पूरे कर लिए हैं, एट ईयर्स कंप्लीट कर लिए हैं। यह योजना जो है ये यूनिवर्सल एक्सेस देती है फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए, कवर करती है जितना भी हाउस होल्ड है, यानी जितने भी लोग हैं जो कि अनबैंक्ड हैं, यानी अनबैंक्ड अडल्ट जिनका अभी तक बैंक में खाता नहीं हुआ है, तो उनके खाता खोलने के लिए ये योजना लाई गई थी। और यह योजना फ्री एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर देती है रुपए कार्ड के थ्रू, जिसकी पहले लिमिट वन लाख थी, अब बढ़ाकर उसको टू लाख कर दिया गया है। और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के हमारे लेक्चर जरूर देख लें। तो सारी की सारी बातें इसमें ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो वीडियो अगर आपको यहाँ तक अच्छा लगा है, सब कुछ अच्छे से समझ में आया है और मेरा ये तरीका Current Affairs को लाइन बाय लाइन कंप्लीट कराने का पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर कीजिए। यदि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। Trees outside forest in India initiative launched by, तो देखिए tree outside forest in India initiative launch किया गया the ministry of environmental forest and climate change. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्लाइमेट से रिलेटेड जो भी न्यूज़ होती है करंट में ये इंपॉर्टेंट हो ही जाती है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। US Agency for International Development aim to increase tree coverage outside of forest land in India to support global climate change mitigation, all of the above. तो ध्यान आपको रखना है कि tree outside forest in India initiative launch किया गया ministry of environmental forest and climate change के द्वारा, और ये इसके साथ मिल करके US agency for international development यानी इन दोनों ने मिल करके इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। और इस इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है, एम क्या है, इसका एम है इंक्रीज करना ट्री कवरेज को outside of forest land in India to support global climate change mitigation, यानी ग्लोबल का क्लाइमेट का जो बार बार चेंज हो रहा है उसके मिटिगेशन के लिए ट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा लगाए जाए, ये इनका मेन उद्देश्य है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि सारी की सारी बातें इस इनिशिएटिव को कवर करती है, पूरा करती हैं। Which scheme has a goal to make country as a global leader in technical textile, यानी कौन सी स्कीम का गोल है ताकि वो कंट्री को यानी इंडिया को ग्लोबल लीडर बना दे टेक्निकल टेक्सटाइल में। नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन ये स्कीम है, national finance scheme, national environmental scheme या नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो आपको ध्यान रखना है कि जो स्कीम है जिसका ये गोल है कि वो ग्लोबल लीडर बने टेक्निकल टेक्सटाइल में, उस स्कीम का नाम है नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये योजना जो है ग्लोबल लीडर बनाएगी हम हमको टेक्सटाइल टेक्निकल टेक्सटाइल में। क्वेश्चन है पीएम मित्र पार्क्स स्कीम फॉर, तो पीएम मित्र पार्क्स स्कीम आई है setting of textile parks for painting under ministry of textile, both only A and C. तो आपको ध्यान रखना है पीएम मित्र पार्क्स स्कीम जो है वो टेक्सटाइल पार्क की सेटिंग करेगी इंडिया में और ये अंडर मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंतर्गत आती है। तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा ओनली ए एंड सी। ये दोनों की दोनों बातें सही हैं। ये छोटी छोटी न्यूज़ है जो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी है। चलिए थर्टी फोर पे हम आ गए हैं। One district one product scheme launched by, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम है, ये लॉन्च की गई किसके द्वारा, ministry of food and processing industries के द्वारा, to help district reach their full potential, faster economic and socio culture growth, both A and B या नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो आपको आंसर ध्यान में रखना है कि one district and one product scheme launch की गई है ministry of food and processing industry के द्वारा।
एक डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट हो और वो बहुत ज़्यादा फेमस हो, जैसे हर डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग चीज़ें फेमस हो जाती है ना, जैसे मथुरा का पेठा बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, उसी तरीके से। तो ये फूड एंड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ के तहत लॉन्च की गई है और ये क्या करेगी, टू हेल्प डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट को हेल्प करेगी कि वो अपने फुल पोटेंशियल तक पहुँच सके, faster economic and socio culture growth कर सके। तो आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, दोनों की दोनों बातें हमारी पूरी स्कीम को कवर करती हैं। चलिए 35 पे हम आ गए हैं। It was launched by Ministry of Petroleum and Natural Gas to provide LPG connection to poor household is a। तो देखिए पूछा गया है कि जो Ministry of Petroleum and Natural Gas है जो कि एलपीजी कनेक्शन को प्रोवाइड कराती है पुअर हाउस होल्ड, गरीब परिवारों को, ये लॉन्च की गई है गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये कौन सी योजना है? ये प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है, प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना है या नन ऑफ दीज। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे दो जो योजनाएं बिल्कुल सेम है। देखिए ये वाला तो समझ गए होंगे कि ये कौशल विकास नहीं है, लेकिन उज्ज्वला है या उज्ज्वल है, तो ध्यान रखना है जो एलपीजी कनेक्शन गरीब महिलाओं को प्रोवाइड करने का जो Ministry of Petroleum and Natural Gas का जो उद्देश्य है, इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। और एक बात और ध्यान रखनी है, क्योंकि ये योजना ज़रूर किचन से रिलेटेड है कि आप एलपीजी कनेक्शन देंगे, लेकिन आप मिनिस्ट्री को बिल्कुल भी वहाँ पे गलत नहीं करेंगे। मिनिस्ट्री कौन सी है? Ministry of Petroleum and Natural Gas. चलिए 36 पे आ गए हैं। Which scheme is for to ensure sufficient food for poor and needy during corona virus crisis. यानी कोरोना वायरस क्राइसिस के दौरान फूड की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, यानी फूड सफिशियंट नहीं हो रहा था कंट्री के लिए, तो किस स्कीम ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया, यानी वो कौन सी स्कीम है जिसने सफिशियंट फूड प्रोवाइड कराया पुअर एंड नीडी को? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, अंत्योदय अन्न योजना, National Food Security Act and none of the above. तो ध्यान क्या रखना है कि सफिशियंट फूड को प्रोवाइड कराने का उद्देश्य पुअर और नीडी को ड्यूरिंग कोरोना वायरस के दौरान किस योजना ने किया? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो योजना का जो उद्देश्य है वो आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। चलिए 37 पे हम आ गए हैं। Sagarmala the flagship programme of the Ministry of Ports Shipping and Waterways completed 7 years in 2022 is. देखिए सागरमाला एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, ये Ministry of Ports and Shipping and Waterways के द्वारा लाया गया था। इसने अपने 7 इयर्स कंप्लीट कर दिए हैं। तो ये कौन सा प्रोजेक्ट के तहत आता है? सागर प्रोजेक्ट के तहत आता है, सागरमाला प्रोग्राम के तहत आता है, हिंद महासागर प्रोग्राम के तहत आता है या माला प्रोजेक्ट के तहत आता है? तो ये आता है सागरमाला प्रोग्राम के तहत। ये थोड़ा ईजी क्वेश्चन है, लेकिन ध्यान इसलिए आपको रखना है क्योंकि करंट में ये थोड़ा सा रहा था। चलिए 38 पे हम आ गए हैं। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट योजना है और इससे जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये सारी वही योजना है जो Current Affairs में रही है, तो ये योजनाएं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखनी है। Implement by Pharmaceutical and Medical Devices Bureau of India under Ministry of Chemical and Fertilizer to promote generic medicine in affordable cost, all of the above. तो आपको ध्यान क्या क्या रखना है कि प्रधानमंत्री जन औषधि योजना जो है ये इंप्लीमेंट की जाती है by Pharmaceutical and Medical Devices Bureau of India के द्वारा, और ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? तो मिनिस्ट्री ध्यान रखिएगा, आप सोचेंगे कि औषधि की बात है तो ये हेल्थ मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, बट ऐसा नहीं है, ये आती है ministry of chemical and fertiliser के अंतर्गत। और ये योजना क्या काम क्या करेगी, ये योजना काम करेगी provide generic medicine in affordable cost, यानी जो मेडिसिन है बहुत ज़्यादा महंगी है क्योंकि वो कंपनी से आती है, लेकिन जो डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग होकर आती है उन्हें जेनरिक मेडिसिन बोलते हैं। वो यदि मेडिसिन आएंगी तो वो अफोर्डेबल कॉस्ट में आएगी, हर व्यक्ति उस तक पहुंच पाएगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। तो इसके तहत आप सारे सारे पॉइंट्स के समझ गए होंगे, पूरी की पूरी योजना इन पॉइंट्स के माध्यम से आपको अच्छे से समझ में आई होप कि आ गई होगी। चलिए थर्टी नाइन पे हम आ गए हैं। पीएम डिवाइन स्कीम, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम मुझे इसलिए लगी क्योंकि पीएम डिवाइन से आप सोचेंगे कि ये स्पिरिचुअल स्कीम है, लेकिन ऐसा नहीं है। The prime minister development initiative, इस स्कीम का पूरा नाम है the prime minister development initiative. ये फॉर नॉर्थ ईस्ट के लिए रखा गया और ये करेगा क्या, provide fund infrastructure in the spirit of PM Gati Shakti in north east region, यानी ये फंड प्रोवाइड करेगा ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाया जा सके in the spirit of PM Gati Shakti. और ये किसके लिए, नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए। तो ये चूंकि नाम थोड़े से इस तरीके के होते हैं कि अगर आपने पढ़ा नहीं है तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए मैंने इस Current Affairs के स्कीम को रखा है। तो ये आंसर क्या हो जाएगा, बोथ ए एंड बी हमारा सही है। चलिए अब हम लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं और 40 स्कीम्स हमने पूरी की पूरी Current Affairs की कंप्लीट कर ली है और इसके अलावा ऑलरेडी हम पांच क्लासेस में सोशल सिक्योरिटी स्कीम को कवर कर चुके थे। तो अगर इतनी स्कीम्स आपने कवर कर ली जो कि करंट की भी हैं और जो हमारे फाइव सोशल सिक्योरिटी के हुए हैं उसमें सारी की सारी हैं, इसके आगे आपको कोई भी स्कीम पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो चलिए फोर्टी क्वेश्चन को हम पहले कवर कर लेते हैं। विज्ञान ज्योति स्कीम स्टैंड फॉर, तो विज्ञान ज्योति स्कीम किसके लिए है? To encourage girls to take interest in science and build a career in science, technology, engineering and mathematics, यानी कि STEM, to facilitate affordable educational fund, both A and B या ओनली बी। तो भाई आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि ये जो विज्ञान ज्योति स्कीम है, जो लड़कियां होती हैं, जो महिलाएं होती हैं, वो साइंस में बहुत ज़्यादा कम इंटरेस्ट भी लेती हैं, कुछ उनको इतना पढ़ाया भी नहीं जाता कि वो इस तरीके की ऊंची ऊंची पढ़ाइयाँ कर सकें, हार्ड पढ़ाइयाँ कर सकें और थोड़ी कठिन पढ़ाइयाँ कर सकें। तो इसी के लिए विज्ञान ज्योति स्कीम लाई गई ताकि जो गर्ल्स हैं उन्हें इंकरेज किया जा सके साइंस में इंटरेस्ट लेने के लिए और वो अपना करियर बना सके साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स, इसे शॉर्ट में बोलते हैं स्टेम, इसके लिए। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर हमारी फोर्टी योजनाएं कंप्लीट हो गई हैं, जिसमें क्लास वन में हमने आपकी वन से लेकर ट्वेंटी तक की थी और हमने क्लास टू में आपकी ट्वेंटी वन से फोर्टी कर ली है। ये सारी की सारी योजनाएं Current Affairs से रिलेटेड है, वन ईयर के Current Affairs से कनेक्टेड है। तो ये दोनों क्लासेस आप Current Affairs के जरूर देख लें और इसकी जो आंसर सहित pdf है वो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। ये है वो सारे के सारे आंसर्स आज के। तो ये जो आंसर सहित आपको pdf है ये टेलीग्राम पे मिल जाएगी और टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एक बार डिस्क्रिप्शन को आप ज़रूर चेक कर लें। वीडियो अगर, अगर आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और चैनल पर अगर आप इसी तरह के और वीडियो लगातार देखना चाहते हैं, क्योंकि हम Current Affairs के भी और वीडियो लाएंगे, क्योंकि दो वीडियो में तो हमने सिर्फ Current Affairs में वन ईयर की स्कीम्स को स्कीम्स को ही कवर किया है। वन ईयर के Current Affairs में आ, दो अभी हमारे हुए हैं Current Affairs के, और दोनों में हमने गवर्नमेंट की वन ईयर की स्कीम्स को कवर किया। थर्ड जो आएगा उसमें हम जनवरी, फरवरी, मार्च इस तरह से कवर करेंगे। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
और देखिए आपके पास लास्ट मौका है, अगर आप APFC का एक कंप्लीट pdf पैकेज लेना चाहें जिसमें आपको इतने टॉपिक्स की pdf मिल जाएगी मात्र 499 में, तो आप मुझसे ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं। और EO/AO के लिए 399 में कंप्लीट Subjects का आप pdf लेना चाहते हैं तो ये भी आपको मिल जाएगा 399 में। और ईमेल का जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से मुझ-, मुझसे संपर्क कर सकते हो। और मान लीजिए आप किसी एक सब्जेक्ट की pdf लेना चाहते हैं, मान लीजिए केवल industrial relation and labour laws की pdf लेना चाहते हैं एक सब्जेक्ट की, या कल्चर एंड हेरिटेज एक सब्जेक्ट की pdf लेना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको 200 पे करना पड़ेगा, जिसका, जिसके लिए भी आप मुझसे ईमेल पर संपर्क जरूर करें। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.